हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक और न्यू वीडियो में स्वागत है। सो दोस्तों, जैसा कि अभी आप देख पा रहे होंगे कि हम लोग ना लेक्चरर वीडियो में आर्थिक भूविज्ञान मीन्स Economical Geology को हम लोग कवर कर रहे हैं। तो मैंने आपको कल के लास्ट वीडियो में, जो कि कल का वीडियो था कि इक्यावन मिनट बावन मिनट का वो वीडियो था, जिसमें आप सभी का रिस्पॉन्स बिल्कुल लो है। आप किसी लोगों ने भी उन स, उस वीडियो का पूरा स्टडी नहीं किया है। अगर आप उस पूरे वीडियोज़ का स्टडी करोगे तो जितना अभी आप टर्म वन के लिए दो हम वीडियो करवाए हैं, आपके लिए आसान हो जाएगा वो समझना, ठीक है। तो आपको इंटरेस्ट नहीं है कोई बात नहीं, आपके लिए ऑब्जेक्टिव भी आएगा, लेकिन जहाँ तक मेरी राय है, जिस हिसाब से हम लोग पढ़ाते हैं उस हिसाब से हम बता रहे हैं कि आपको थ्योरिकल नॉलेज भी लेना ज़रूरी है, ठीक है। केवल क्वेश्चन क्वेश्चन रट, आपको रटंत विद्या मिल रही है, मैं आपको लिख कर दूंगा। आप जो पढ़ रहे हो रटंत विद्या है। कुछ लोग हैं, टू परसेंट लोग हैं जो कि पूरे वीडियोज़ को फॉलो कर रहे हैं, पूरे वीडियोज़ को देख रहे हैं, पूरे क्लासेस को अटेंड कर रहे हैं, ठीक है। तो लेट तो होता ही है, मान लीजिए कुछ भी पढ़ा रहे हैं तो उसमें लेट होता है। एक एक घंटा हम लोग के पूरा देख देख कर वो बनाना पड़ता है, स्क्रीन में, स्क्रीन पे पढ़ाना पड़ता है, तो आप उस बातों को नहीं समझ पा रहे हो, ठीक है। तो जो भी है, आज की इस वीडियो में जो हम लोग स्टडी करने वाले हैं, I hope that कि अब आप लोग स्टडी करोगे। हमको नहीं बताना कि वीडियो फुल देखो ये करो, हमको कोई कोई भी डायलॉग नहीं फॉलो करना है, हम आपके लिए स्पेशली बोल रहे हैं, आपको बुरा भी लगता होगा लेकिन कोई बात नहीं, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में जो हम लोग पढ़ने वाले हैं ना, सामान्य धातुओं के बारे में किस स्टडी करेंगे। किसके बारे में? सामान्य धातुएं। जैसा कि आप सभी को पता है, आर्थिक भूविज्ञान का एक वीडियो हम बना दिए हैं लोहा तथा उससे संबंधित मेटल्स के बारे में। लोहा एक मेटल मेटल है, लोहा से संबंधित जितने भी धातुएँ आते हैं, लाइक जैसे क्रोमियम हो गया, ठीक है, टाइटेनियम हो गया, उसी के साथ मैंगनीज हो गया, ठीक है, इस प्रकार के जितने भी हमारे धातुएं थे उन सभी का स्टडी हमने Part 1 Video में कर लिया है, जो कि बावन मिनट का लेक्चरर है, ठीक है। तो उसमें आप सभी लोग जाकर पूरी वीडियोस को फुल वॉच कर लेना। आज की इस वीडियो में जो हम लोग पढ़ने वाले हैं उसी का चैप्टर नंबर टू मीन्स आर्थिक भूविज्ञान का चैप्टर नंबर टू के बारे में हम लोग आज पढ़ेंगे, जिसमें सामान्य धातुओं के बारे में पढ़ना है। क्या पढ़ना है? सामान्य धातुओं। अब जैसे कि आप लोग सभी को पता होगा कि धातु के बारे में हम लोग को पता है कि पूरे एलिमेंट्स में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि बिल्कुल धातु हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो इसमें जो है ना, हम लोग केवल जनरल धातुओं के बारे में पढ़ेंगे, केवल धातु के बारे में। और ऐसे धातु धातु विभिन्न प्रकार के कल के वीडियो में हम बताए हैं कि धातु जो होते हैं कुछ बहुत मूल्यवान होते हैं, कुछ खनिज होते हैं जिससे धातु निकाला जाता है, कुछ अयस्कों अयस्कों के बारे में हमें पढ़ना होता है। सेम उसी प्रकार से हमको आज की वीडियो बहुत लंबा नहीं होने वाला है, जनरल जनरल सी चीज़ें हम लोग जानेंगे सामान्य धातुओं के बारे में लिस्ट वाइज करके, ठीक है। तो आप सभी से उम्मीद है कि वीडियो को लास्ट तक देखोगे। एंड क्लास को हम बताते हैं हमेशा कि यार राइटिंग करो ना आप लोग, राइटिंग जितने भी चीज़ आपको हम बोल दिए तो उसको लिखो। आप लोग पीडीएफ हमसे मांगते हैं तो पीडीएफ से क्या करते होंगे, केवल देख कर छोड़ देते हैं क्या कि पीडीएफ को लिखते हैं ना, लिख कर प्रैक्टिस करते हैं ना। हम बोले हैं आपको याद नहीं रहता, लिख लिख कर प्रैक्टिस करो, याद हो जाएगा। दो लोग बहुत अच्छे से, मतलब दो चार लोग पांच लोग अच्छे हैं कि बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, उनका मैं टेस्ट लेता हूँ, फटाफट वो बताते हैं, ठीक है। तो आप लोग क्यों नहीं बनना चाहते हो, समझ में नहीं आता है मेरे को। तो राइटिंग करो एंड उसके बाद आप लोग स्टडी करो, क्योंकि हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर चलेंगे तुरंत से, और उसके बाद आप पेन कॉपी लेकर बैठो, उसके बाद पढ़ना स्टार्ट करो। इसमें क्या जा रहा है, दिन में नहीं हो रहा है, रात में पढ़ो, लेकिन पढ़ाई करो, क्योंकि एग्जाम आपका 45 दिन बचा हुआ है, 30 दिन बचा हुआ है। एंड एक ओरिजिनल वीडियो बन चुका है, उस पर भी हम बताए हैं कि जितना आप पढ़ चुके हो उसका रिवीजन करते चलना। उसका एक की 45 दिन में वीडियो, 45 दिन में हम एक टर्म वन एग्जाम की तैयारी कैसे करें, ये सब कुछ है। तो आप चैनल पे चेकआउट करोगे नहीं, या आकर व्हाट्सअप में हमको मतलब करोगे सर नोट्स दीजिएगा कि नहीं, ये नोट्स दीजिएगा कि नहीं, दीजिएगा कि नहीं, तो क्या नोट्स दे देंगे, आप क्या करोगे, लिखोगे तो है नहीं, फॉर्मेलिटी के लिए मांग लेना है कि हाँ हम भी पढ़ाई कर रहे हैं ये वो। तो ठीक है, चलिए हम लोग आज इसको स्टार्ट करते हैं। आइए स्क्रीन।
तो दोस्तों हम लोग आ चुके हैं अपने स्क्रीन पे एंड अब आप क्लियर इसको देख सकते हैं एंड आप नोट्स भी करते चलेंगे साथ साथ, ठीक है। तो इसमें लिखा हुआ है सामान्य धातुओं के बारे में, सीसा तथा जस्ता हमारा नंबर वन पे पढ़ना होता है, जो कि जनरल कैटेगरी के मेटल्स में इन लोग आते हैं, ठीक है। थोड़ा मैं कलर को बोल्ड कर लेता हूँ, उसके बाद सबसे बेटर हम लोग समझ पाएंगे। साथ ही आप देख सकते हैं रासायनिक एवं, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे रासायनिक एवं भौतिक गुणों में अत्यधिक अंतर होने के बावजूद सीसा जस्ता प्रकृति में सल्फाइड के रूप में साथ साथ मिलते हैं। मतलब कि सीसा तथा जस्ता आपको डायरेक्ट ऐसे नहीं मिलेंगे, प्रकृति में सल्फाइड के रूप में मिलेंगे, सल्फाइड के साथ साथ। सीसे का उपयोग मिश्र धातु बनाने के लिए, रासायनिक विद्युत कार्यों के लिए, मशीन मशीनरी के लिए, मतलब कि मैकेनिकल काम के लिए, युद्ध सामग्री बनाने में किया जाता है। विश्व में सीसा का 70% से अधिक उपयोग बैटरी बनाने में किया जाता है। जस्ता लोहे की चादरों पर जस्ता चढ़ाने, पीतल के बर्तन बनाने, हस्तशिल्प की वस्तुएं व मिश्र धातु बनाने के काम आता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। आप देख सकते हैं भारत में सीसा तथा जस्ता बिहार, उड़ीसा, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश तथा तमिलनाडु में पाया जाता है। इसके प्रमुख खनिज गैलेना तथा जिंक ब्लेंड है, ठीक है। यह चूना पत्थर में सिराओं तथा लोड में प्राप्त होते हैं, ठीक है। इस इनके छोटे निक्षेप अनेक स्थानों पर पाए जाने के संकेत हैं, परंतु इनमें से अधिकांश वैज्ञानिक महत्व के ही हैं, ठीक है। अब अगर बात करें इसी सीसा और जस्ते के उत्पादन तथा वितरण की, तो आप देखना ध्यान से कि जावर निक्षेप एक कहलाता है, जो कि राजस्थान में सीसा जस्ता के सर्वाधिक एवं महत्वपूर्ण निचय मिलते हैं, ठीक है। उदयपुर से 40 किलोमीटर दूर जावर क्षेत्र में यह पट्टी 20 किलोमीटर लंबाई में फैली हुई है, जिसको मोचिया, बलारिया, जावरमाला, बरोई आदि इस पट्टी के महत्वपूर्ण निक्षेप हैं। तो मैं आपको बता दूं कि ये एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट है कि नहीं, तो ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। जो इम्पोर्टेंट होगा हम आपको उस जगह पे स्टार्ट देते चलेंगे या आपको हम बताते चलेंगे। इसके बाद आगे है दरीबा निक्षेप। क्या है दरीबा निक्षेप? इसमें दोस्तों राजसमंद जिले में रेलमगरा तहसील में सीसा जस्ता के निक्षेप करीब 15 किलोमीटर लंबाई में फैले हुए हैं। यहाँ 300 मीटर की गहराई तक गौजन जोन मिलता है। एक देखिए यहाँ पे कि गौजन जोन का एक क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है ना, गोजन जोन का एक क्वेश्चन आया हुआ था जिसको आप अच्छे से अभी यहाँ पे हाईलाइट कीजिएगा। मुझे सब याद आ रहा है कि टर्म वन में जो मैंने बताया था ऑब्जेक्टिव, वो गोजन जोन से संबंधित, वो दरीबा निक्षेप था यहाँ पे गोजन जेब में। एंड ये जो संबंधित है किसी से, ग्रेफाइट से संबंधित है, अभी आगे आपको मिल जाएगा। यहाँ पर पुराने समय से हो रहे खनन एवं परिष्करण की आयु बत्तीस सौ वर्ष आंकी गई है। समझ में आ गया। यहाँ के निक्षेप ग्रेफाइट सिस्ट, कॉल्क, बायोटाइट या डोमोमाइट में साहचर्य में मिलता है। समझ में आ गया। उसके बाद आगूचा निक्षेप, ये निक्षेप भीलवाड़ा जिले में गुलाबपुरा से 12 किलोमीटर दूर अगुचा के पास स्थित है। यह करीब 1200 मीटर लंबाई में फैले हुए हैं और बायोटाइट सिस्ट में पाए जाते हैं। यह भारत के सबसे बड़े एवं धातु मात्रा से समृद्ध निक्षेप हैं। इस क्षेत्र में 60 मिलियन टन खनिज निक्षेपों का आकलन किया गया, जिसमें 10 से 12 प्रतिशत जस्ता एवं 1 से 2 प्रतिशत सीसा पाया गया। ठीक है, आगे देख सकते हैं कि ये इंपॉर्टेंट है कि सीसा, तांबा, जस्ता जब सबसे ज़्यादा कहाँ है, ये आपका भी भी आई है। ओके, तो आप इसे भी नोट्स कर सकते हो। विश्व में सीसा के निक्षेप मुख्यतः चीन में है, ऑस्ट्रेलिया में, अमेरिका में, कनाडा में, पेरू, दक्षिण अफ्रीका में, मैक्सिको में, कजाकिस्तान में आदि देशों में पाए जाते हैं। उसके बाद जस्ता के प्रमुख निक्षेप ऑस्ट्रेलिया, चीन, अमेरिका, कनाडा, पेरू, मैक्सिको आदि में पाया जाता है। इस प्रकार से इसमें हमारा भारत का नाम नहीं आता है। सो हमारा जो अभी एग्जाम की दृष्टि से जो जैक क्वेश्चन पूछता है तो जो हमारे इंडिया में पाए जाते हैं उसका ही वो क्वेश्चन ज़्यादा उठाता है, तो ये भी उतना इम्पोर्टेंट टॉपिक नहीं है। लेकिन आपको सिंपल वाले जो खनिज है उसमें सिंपल धातु के बारे में पढ़ना था तो वो आपको पढ़ना पड़ेगा। ऑस्ट्रेलिया, चीन, अमेरिका, पेरू, कनाडा, स्वीडन आदि इन खनिजों के प्रमुख उत्पादक राष्ट्र हो जाते हैं। ठीक है, किनके? सीसा तथा जस्ता के। आगे बढ़ते हैं जो कि कॉपर के बारे में है, तांबा के बारे में। प्राचीन काल से ही मानव तांबे का प्रयोग करता आ रहा है, मीन्स इतिहास में भी इसका आपका वर्णन डिस्क्राइबेशन मिल जाएगा। प्राचीन सुसंस्कृत देशों जैसे कि भारत है सुसंस्कृत में अभी मिस्र हो गया, यूनान हो गया, चीन हो गया आदि में तांबे का विस्तृत उपयोग होता आ रहा है। आज भी खनिजों में लोहे के बाद तांबा दूसरे स्थान पर आता है। क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव पूछ सकता है कि लोहा के बाद दूसरे स्थान पर आने वाले खनिजों के नाम बताइए, तो आपका आंसर जो हो जाएगा वो तांबा हो जाएगा। <clears throat> इसका अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में प्रमुख स्थान है। इसका उपयोग विद्युत संबंधी आवश्यकताओं जैसे कि मोटर गाड़ी, विभिन्न प्रकार के यंत्र, भवन, रेडियो, वायर बनता है आपका डायरेक्ट कॉपर का, ठीक है। उसके बाद वातानुकूल यंत्र, एसी वाला सामान मीन्स एयर कंडीशन वाला। उसके बाद सामरिक सामग्री तथा अनेक मिश्र धातु को बनाने के लिए इसका उपयोग हम लोग कर सकते हैं। उसके बाद देख सकते हैं तांबे के प्रमुख उत्पादक देश क्या है, चिल्ली। जो चिल्ली देश है उसमें आपका पैंतीस परसेंट पाया जाता है।
ठीक है। एंड जो अमेरिका है, अमेरिका में आपका ग्यारह परसेंट पाया जाता है। इंडोनेशिया है उसमें seven point six percent, Australia है सिक्स पॉइंट थ्री परसेंट, जो कनाडा है उसमें फोर पॉइंट एट परसेंट, जो रूस है उसमें आपका चार परसेंट तथा मैक्सिको है। इसका कम मात्रा में उत्पादन Japan, Germany, Yugoslavia, Finland, Sweden, tundra Sweden, दक्षिण अफ्रीका आदि देशों में होता है। भारत में यह प्रायद्वीपीय भागों कड़प्पा, धारवाड़, बीजावर तथा अरावली की शिलाओं में प्राप्त होता है। तो ये आपका इंपॉर्टेंट है, तांबे वाला जो क्वेश्चन है बहुत आ, आपका ये पूछेगा। अभी इसमें अयस्क वयस्क सब पूछेगा, चाल्कोपायराइट वो सब जो क्वेश्चन हम आप लोगों से पूछ रहे थे तो उसमें हमको ना एक दो क्वेश्चन इसमें बहुत हमको कन्फ्यूज करता है। चाल्कोपायराइट वाला एक क्वेश्चन करता है और एक है पायरोलुसाइट वाला, तो इसमें हम हमेशा कंफ्यूज हो जाते हैं। तो अभी हम आपको पता होगा कि अभी हम तांबे के बारे में पढ़ रहे हैं, अभी आगे पढ़ते चलते हैं, सब क्लियर होता चला जाएगा। तो समझ में आ गया। अन्य क्षेत्रों में यह जो है कायांतरित, अन्य क्षेत्रों में यह कायांतरित शिलाओं में यह मिलता है। बालाघाट जो कि मध्य प्रदेश में है, सिंहभूम जो कि बिहार में एक है, खेतड़ी राजस्थान में है, दार्जिलिंग जो कि पश्चिम बंगाल में है, अनंतपुर एवं नेल्लोर आंध्र प्रदेश, अल्मोड़ा एवं गढ़वाल जो है उत्तर प्रदेश में इसके नीचे प्राप्त होते हैं। अब देखिए मोस्ट इम्पोर्टेंट गाइज यहाँ पे देख सकते हैं, इसके प्रमुख अयस्क चाल्कोपायराइट है, मेलाकाइट है, बोर्नाइट है तथा एज्यूराइट है। ठीक है, मैं इसका अभी आपके सामने स्क्रीनशॉट ले, ले रहा हूँ जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। ठीक है, एंड ये जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट आपका बन जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिएगा यहाँ पे कि पश्चिमी में सिंहभूम में इसके नीचे 125 किलोमीटर के विस्तार में है। यह द्वार पार से प्रारंभ होकर डालभूम, खरसावा, सरायकेला स्थान पर ये मिल रहे हैं। स्थान को पार करती हुई राखा, मोसावानी तथा बहार गोरा तक जाती है। राखा तथा मोसावनी के खाने इस पर इस स्थान पर पाई जाती है कि राखा की खान में सीरा निक्षेप की मोटाई एक से डेढ़ मीटर है, जबकि मोसावनी में कहीं कहीं अधिक मोटा है। ठीक है, इसके साहचर्य में क्लोराइट, बायोटाइट, क्वार्टज, सिस्ट हैं। कुछ खनिज जो कि इसको चाल्कोपायराइट कहेंगे, पिरोहोटाइट कहेंगे, पायराइट कहेंगे। एंड यहाँ पे आप इसको मैं ख़त्म करता हूँ। देखिए पेंटलैंड पेंटलैंडाइट कहेंगे, मिलेराइट बोलेंगे, ये सब हम लोग उसी का नीचे बोल सकते हैं। यह खनन किया जा रहा है, यहाँ पे अभी भी खनन हो रहा है। इसमें मोसावानी, वादी व धोवानी की खाने सम्मिलित है। ठीक है, तो थोड़ा सा मेरे पास बहुत ज़्यादा ही कॉल्स आ रहे हैं, तो हम क्या काम करते हैं, एक की फ़ोन को एरोप्लेन मोड में कर देते हैं। ओके, अब किसी का फ़ोन नहीं आएगा, आप डिस्टर्ब नहीं होगे। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे कि मोसावानी में पर, दो प्रमुख सिरा निक्षेप है। पहले को बोलते हैं मेन लोड, सेकंड को बोलते हैं वेस्ट लोड। मीन्स एक हो गया मुख्य तथा एक हो गया पश्चिमी सिरा निक्षेप। ठीक है, ये जो सीराएँ हैं ग्रेनाइट के अपरूपण क्षेत्र में हैं, चालको कैल्कोपायराइट, एक ही चीज़ चाल्कोपायराइट उसको बोलेंगे। एंड ये सब जो चीज़ है ये उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन थोड़ा सा जो राजस्थान के बारे में दिया है उसको पढ़ना ज़रूरी है हमको कि प्राचीन खनन कार्यों के अवशेष खेतड़ी, बवाई तथा सिंधाना में मिले हैं। ये तीनों क्षेत्र अरावली स्लेट तथा शिस्ट के अंतर्गत आते हैं। दिल्ली शैल समूह की दो श्रेणियां अलवर तथा अजबगढ़ में संगमरमर की शिलाओं में फाइलाइट, ठीक है, माइका शिस्ट, क्वार्टजाइट एवं एम्फीबोलानाइट में ताम्र निक्षेप पाया जाता है, मीन्स तांबा का निक्षेप पाया जाता है। पूरा निक्षेप उत्तर पूर्व में दक्षिण पश्चिम की ओर तीन भागों में विभाजित किया गया है, मदान, कदान, कोलिहान तथा खेतड़ी आस्क वाला मैदान। सीरा क्षेत्र में गार्नेट्यूक क्लोटाइट शिस्ट प्रमुख है, सल्फाइड खनिज चल्कोपायराइट, ये सब चीज़ जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट है।
इसमें से अभी आप देख रहे हैं कि चाल्कोपायराइट वाला जो
क्वेश्चन है बहुत बार बार रिपीटेड हुआ है, तो आप उसको याद रखोगे कि तांबा का एक अयस्क क्या है, चाल्कोपायराइट होता है, ठीक है। एंड अब ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा ही है, तो आप इसे पहले लिखेंगे एंड हम लोग बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा सा कि यहाँ तक तो अभी राजस्थान के बारे में पढ़ लिए, इसके बाद आप पढ़ सकते हैं नेल्लोर ज़िले के वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, अभी तक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बाकी हुई है, जैसे कि एल्युमिनियम के बारे में पढ़ना है। तो गनीमपेटा के निकट कुछ प्राचीन खाने मिली है जिनमें अल्प मात्रा में तांबा प्राप्त हुआ है। ये इन्फॉर्मेशन के लिए एक स्टोरी टाइप का वीडियो बने इसलिए हम बता रहे हैं, बिकॉज ये एग्जाम दृष्टिकोण से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार चितल दुर्ग जो कि कर्नाटक में है वहाँ पर भी कुछ निक्षेप पाए गए हैं। मध्य प्रदेश में भी ताम्र अयस्क बालाघाट जो कि मज्जल खंड है, जबलपुर जिले में सलीम सलीमनाबाद में निवाड़ के समीप तथा नरसिंहपुर में मिलते हैं। हिमालय की बाह्य श्रृंखलाओं में पूर्व में सिक्किम से लेकर पश्चिम से में कश्मीर तक पूर्व दूरियों पर अनेक स्थानों पर छोटे छोटे निक्षेप पाए जाते हैं। सिक्किम के मोटांग, डिक्यूरोटक, सिरवोंग, पा, पाचीखानी तथा पक्यांग में निक्षेप मिलते हैं। यहाँ पर ताम्र खनिज अभ्रक शिष्ट तथा नाइस में पाया जाता है। दार्जिलिंग में ताम्र खनिज स्लेट तथा शिष्ट शिलाओं में मिलता है। सबसे बड़ा निक्षेप कोमाई में है। अल्मोड़ा जिले में देवालथाल नामक स्थान पर तांबे की प्राचीन खानें देखी गई है। शिमला पहाड़ियों में, इसको हम पढ़ रहे हैं दोस्तों क्योंकि ये बहुत थोड़ा ना स्पीड में इसको निपटाते हैं क्योंकि ये उतना इंपॉर्टेंट है नहीं, तो आपका तो ध्यान इधर उधर ना भटके इसलिए हम इसको पढ़ दे रहे हैं कि शिमला पहाड़ियों में सोलन के निकट कुल्लू क्षेत्र में अनेक निक्षेप पाए जाते हैं तांबे का। कांगड़ा जिले में सुनगाम के निकट छोटे छोटे निक्षेप पाए गए हैं। जम्मू कश्मीर में ताम्रमय खनिज अनेक स्थानों पर प्राप्त होते हैं। मध्य प्रदेश में मज्जाल खंड क्षेत्र में सर्वाधिक करीब इकतालीस परसेंट खनिज निक्षेप है, जहाँ से खुली खनन पद्धति से खनन किया जाता है। ठीक है, भारत में तांबे का सर्वा ये ये वाला इंपॉर्टेंट है, इसीलिए बोलते हैं वीडियो कहीं पे छोड़ो पे मत। भारत में जो है तांबे का सर्वाधिक उत्पादन करीब 60 परसेंट मध्य प्रदेश के मज्जल खंड से होता है। इसके अलावा राजस्थान, झारखंड एवं सिक्किम में होता है। ठीक है, उसके बाद हम लोग पढ़ते हैं टीन के बारे में। तो टीन के बारे में सिंपल सा चीज़ समझिएगा यहाँ पे। ठीक है।
तो दोस्तों टीन को पढ़ने से पहले हम लोग को पढ़ना पड़ेगा टीन के पूरे स्ट्रक्चर के बारे में, टीन का उपयोग क्या है, सब कुछ पढ़ेंगे इसमें, ठीक है। आज के युग में यह अत्यंत महत्वपूर्ण धातु है, ठीक है। तो आज के युग में जो है यह एक अत्यंत इम्पोर्टेंट है, जैसा कि आप टीन का उपयोग समझ पा रहे हैं अपने दैनिक जीवन में भी। भारत में अभी तक टीन का कोई बड़ा निक्षेप नहीं मिला है। इसका मुख्य उपयोग हम लोग चादर बनाते हैं, बनाने में करते हैं, कोई डिब्बा बनाना है, कांसा बनाना है, या पीतल के उद्योग में प्रणालीदार नलिका बनाना है, पाइप बनाना है, मुड़ी हुई चादर बनाना है, ये सब चीज़ उद्योग में हम लोग करते हैं। तो ये जो है ना, अभी एग्जाम का शेड्यूल कुछ आपका बदला हुआ है, तो ये सब्जेक्टिव में भी काम कर सकता है। ये देखिए सबसे इम्पोर्टेंट अगर कोई टॉपिक है तो इसमें है टीन का सबसे प्रमुख है कैसीटेराइट है। क्या है? कैसीटेराइट। भारत में छत्तीसगढ़ राज्य के बस्तर क्षेत्र में सर्वाधिक एवं महत्वपूर्ण निक्षेप मिलते हैं। यहाँ पर इसका खनन किया जाता है। छत्तीसगढ़ के अतिरिक्त उड़ीसा में भी इसका खनिज पाया जाता है, किंतु भारत में इसका कोई निक्षेप नहीं है। ओके, आगे बढ़ते हैं। देखिए विश्व के प्रमुख निक्षेप चीन में, ब्राजील में, मलेशिया में, बोलीविया में तथा एवं इंडोनेशिया में पाए जाते हैं, जो विश्व के कुल निक्षेपों का 80% भाग उन लोग रख लेता है। ये राष्ट्र ही उत्पादक राष्ट्र भी हैं, जो कि उत्पादक राष्ट्र के रूप में चीन को, ब्राज़ील को, मलेशिया को, बोलीविया को एवं इंडोनेशिया को हम लोग जोड़ सकते हैं। सर्वाधिक उत्पादन जो है चीन में होता है। कहाँ पर होता है? चीन में। दोस्तों अब जो मोस्ट है एल्युमिनियम, एल्युमिनियम का कुछ बहुत कुछ नहीं बहुत सवाल पूछते हैं एग्जाम में, जो कि आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। आज के युग में यह धातु अत्यंत उपयोगी है। आज इसके उपयोग इतने हैं कि शायद इसके बिना वर्तमान सभ्यता निष्प्राण हो जाए। क्या गजब बात बोली है यहाँ पे। यह पृष्ठ पृथ्वी पृष्ठ का आठ पॉइंट एक तीन प्रतिशत है। इसके खनिज अधिकता अधिकतर जो है ऑक्साइड के ऑक्साइड के रूप में मिलेंगे आपको। सिलिकॉन तथा लोहे के ऑक्साइड के साथ प्राप्त होते हैं एल्युमिनियम। यह धातु जो है हल्का होता है तथा संक्षारण नहीं होता है इसका, जल्दी से प्रतिरोधी है उसका, ठीक है। उच्च वैद्युतिकी के मिश्रण इसमें करंट आसानी से प्रवाहित हो सकता है। तापीय संचालक की जल्दी से गर्म भी हो जाता है। इसके अनेक मिश्र धातुएं भी बनाई जाती है, ठीक है। इसके अयस्क जो है बहुत इसका जो है बॉक्साइट जो है, बॉक्साइट इसका एक बहुत प्रमुख खनिज बन जाता है। इसकी जो संरचना है विषमांगी है। इसके साथ सिलिका, टाइटेनियम, वेनेडियम तथा थोड़ा फास्फोरस भी इसमें पाया जाता है। इसके तीन रूप होते हैं, मतलब जो है एल्यूमिनियम जो होते हैं इसके तीन रूप होते हैं। पहले को बॉक्साइट कहते हैं जो अल्फा मोनोहाइड्रेट है। एल्यूमिना की मात्रा पचासी प्रतिशत है। नंबर टू, नंबर टू में हम लोग पढ़ लेते हैं डायस्पोर। एक हो गया प्रथम में आपको बॉक्साइट के बारे में, तो बॉक्साइट आप पढ़ लिए। उसके बाद डायस्पोर हो गया, यह बीटा मोनोहाइड्रेट है जिसमें एलुमिना की मात्रा पचासी प्रतिशत है। ओके, और नंबर तीन जो है उसको हम लोग गिबसाइट कहते हैं। क्या कहते हैं? गिबसाइट। यह जो है ना, यह अल्फा हाइड्रेट है जिसमें चौंसठ पॉइंट फोर वन प्रतिशत एलुमिना पाया जाता है। रूस, चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका तथा भारत में इसका डायस्पोरिक प्रकार पाया जाता है। यूरोप में इसके निक्षेप बोकेमाइट प्रकार के हैं। बॉक्साइट निक्षेप प्रायः समशीत तथा समशीतोष्ण भाग में पाए गए हैं। ये जो है ना, ये कैरिबियन सॉरी ये Caribbean, Suriname, Brazil, British Guiana, Ghana तथा भारत में है। अब भारत में बॉक्साइट अच्छी मात्रा में तो उपलब्ध होता है। यहाँ के निक्षेप लेटराइट प्रकार के हैं जो कि अपक्षय से मिलकर बना होता है, ठीक है। भारत में बॉक्साइट की महत्वपूर्ण निक्षेप उड़ीसा में, आंध्र प्रदेश में, झारखंड में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, महाराष्ट्र में, गुजरात में, कश्मीर में आदि राज्यों में पाए जाते हैं। इसका सर्वाधिक उत्पादन जो है पैंतीस प्रतिशत उड़ीसा में होता है। इसके अलावा झारखंड, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश में इसका ये जो है मुख्य उत्पादक राज्य है। तो नंबर वन पे हमारा झारखंड आता है जो कि एल्युमिनियम उत्पादन में आगे देखा जाता है। तो जो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है ये सब कि जो जो थ्योरी अभी बता रहे हैं। एक है ग्यूनिया जो कि दक्षिण अफ्रीका का एक कोई लोकेशन होगा। ऑस्ट्रेलिया और ब्राजील में इसके विश्व के साठ प्रतिशत से ज़्यादा निक्षेप है। इसके अलावा भारत, चीन, जमैका, वेनेजुएला, सूरीनाम, गायना इत्यादि देशों में यह खनिज पाया जाता है। तो इसको हमको इग्नोर इग्नोर करना है, हमको ज़्यादा झारखंड और बिहार वाला जो ये दिख रहा है ना, इसको हमको पढ़ना है, ठीक है। रांची, पलामू तथा छोटा नागपुर में इसके निक्षेप मिलेंगे आपको, ठीक है। यहाँ के निक्षेप बॉक्स गिप्साइट प्रकार के मिलेंगे। इसमें एलुमिना सैंतालीस से अड़सठ प्रतिशत होता है, सिलिका एक से चार प्रतिशत होगा, लौह ऑक्साइड तीन से दस प्रतिशत होगा, टाइटेनियम आठ से बारह प्रतिशत तक पाया जाता है, ठीक है। लोहरदगा एक जगह है, उसमें खनन का कार्य अभी प्रगति पे चल रहा है, जो कि झारखंड के एक जिला है, ठीक है। उड़ीसा में पड़ते हैं कालाहाड़ी तथा संबलपुर के जिले में इसके निक्षेप है। यहाँ के निक्षेप का संगठन कुछ इस प्रकार से है। पहली चीज़ आप यहाँ पे समझ लेंगे, एल्यूमिनियम ऑक्साइड का फॉर्मूला होता है A L two O three, जो कि इसका जो संरचना है वो सड़सठ पॉइंट एट एट प्रतिशत है, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले फेरस ऑक्साइड, फेरिक ऑक्साइड, इसको ये सब संरचना भी पूछा हुआ था, इसको आप पढ़ लेना। सिलिका ऑक्साइड हो गया, यहाँ पर टाइटेनियम ऑक्साइड हो गया, कैल्शियम ऑक्साइड हो गया, ये सब चीज़ आप नोट कर लेंगे, ठीक है। तमिलनाडु की बात करें तो सेलम जिले के शिवराय पहाड़ियों पर प्रमुख निक्षेप पाए जाते हैं। यहाँ के निक्षेप का संगठन निम्न है, ठीक है। यहाँ से आप देख सकते हो सेम सेम है, इसको भी आप नोट्स कर लेंगे, ये सब बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ खनन कार्य शिवराय बॉक्साइट प्रोडक्शन कंपनी करती है। मतलब अब यहाँ पे एक क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव आपका बना सकता है कि शिवराय बॉक्साइट प्रोडक्शन कंपनी का मतलब किस राज्य में काम करती है, तो आंसर हो जाएगा आपके तमिलनाडु में। किसमें? तमिलनाडु में। महाराष्ट्र के बारे में देख लेते हैं थोड़ा सा कि कोल्हापुर तथा बेलगांव जिले में प्राप्त होने वाले प्रमुख निक्षेप का संगठन निम्नलिखित है। सेम उसी प्रकार से यहाँ पे आप नोट्स करते चलेंगे। इसके बाद गुजरात में थोड़ा सा देख लीजिए कि यहाँ निक्षेप भावनगर में, नवानगर में तथा ओखा में पाए जाते हैं। यहाँ के निक्षेप का संगठन भी कुछ इस प्रकार से, इसे भी आप नोट्स कर लेंगे। आगे बढ़िए छत्तीसगढ़ तथा मध्य प्रदेश में, जिसमें हम लोग देखेंगे यहाँ के निक्षेप तीन क्षेत्र में पाया जाता है। पहला कटनी में, अमरकंटक में तथा अपरोरा मैनपट में, ठीक है, मैनपाट जिसको कहते हैं, जशपुर क्षेत्र में छत्तीसगढ़ में, ठीक है।
तो इस प्रकार से हमारा हुआ खत्म एंड लास्ट हमारा बच रहा है बेरिलियम। इसके बाद इस वीडियो का कर देंगे हम समाप्तिकरण। इसके बाद देख सकते हैं बेरिलियम एक विरल धातु है जो बेरिल वैद्युत रूप से आग्नेय शिलाओं में पाई जाती है। यह मिश्र धातुओं, संक्षारण प्रतिरोध तथा अन्य रासायनिक उद्योगों तथा परमाणु भट्टी में प्रयुक्त किया जाता है। इसका वितरण की बात करें तो बेरिलियम मुख्यतः संयुक्त राज्य अमेरिका में, ब्राजील में, अर्जेंटीना में। ये टॉपिक उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बेरिलियम वाला क्वेश्चन कभी नहीं पूछा है। भारत तथा रूस में पाया जाता है, ठीक है। कुछ अल्प मात्रा में यह कनाडा, मैक्सिको, दक्षिण अफ्रीका तथा मेडागास्कर में पाया जाता है। भारत में बेरल राजस्थान, बेरिल राजस्थान, बिहार और आंध्र प्रदेश के माइका मैग्माटाइट में पाया जाता है। मैसूर, कश्मीर एवं मध्य प्रदेश में भी छोटे निक्षेप प्रतिवेदित है। रत्न प्रकृति के बेरिल राजस्थान में अजमेर के पास राजगढ़, यहाँ पे लिखा हुआ है पेगमाटाइट में मिलते हैं, जिन्हें पन्ना के रूप में जाना जाता है। पन्ना पूछता है, थोड़ा सा देख लेना। वर्तमान में यहाँ के खनन अभी बंद हो गया है। बेरिलियम परमाणविक खनिज है, किंतु तकनीक बदल जाने से वर्तमान में बेरिल का परमाणविक कार्य नहीं किया जा रहा है। अब आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि किसी एक परमाणविक खनिज का नाम बताइए, तो आप यहाँ पे बी ई लिख सकते हो, बेरिलियम, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारा आज का ये जनरल जो चैप्टर था खत्म हो गया। एक बहुत ही छोटा सा प्यारा सा वीडियो आएगा जिसमें हम लोग उस वीडियो को, इस पूरे चैप्टर आर्थिक खनिज को हम लोग खत्म करने वाले हैं। तो जो अभी तक आपका जियोलॉजी का क्लास ट्वेल्थ का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक था वो आर्थिक खनिज ही था। तो आई होप दैट आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।